जैश्र कृष्णा आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है आज इस वीडियो में हम सुनेंगे मागमास महात्म का ग्यारवाध है यमदुत कहने लगा कि है वैश्य मनुष्य को सदेश शालिग्राम की शीला में तथा वज्र या कीट चक्र में भगवान वासुदेव का पूजन करना चाहिए क्योंकि सब पापो को नाश करने वाले, सब पुर्णयों को देने वाले तथा मुक्ति प्रदान करने वाले भगवान विश्णू का इसमी निवास होता है जो मनुष्य शालिग्राम की शीला या हरी चक्र में पूजन करता है वो अनिक मंत्रों का फल प्राप्त कर लेता है जो फल देवताओं को निर्गुन ब्रह्म की उपासना में मिलता है वहे फल मनुष्य को भगवान शाली ग्राम का पूजन करने से यम लोग को देखने नहीं देता है भगवान को लक्षमी जी के पास अत्वा वैकुंट में इतना आनन्द नहीं आता जितना शाली ग्राम की शिला या चक्र में निवास करने में आता है स्वर्ण कमल युक्त करोडो शिलिंग के पूजन से इतना फल नहीं मिलता जितना एक दिन शाली ग्राम के पूजन से मिलता है भक्ति पुर्वक शाली ग्राम का पूजन करने से विश्णो लोग में वास करके मनुष्य चक्रवती होता है काम, क्रोद, लोप, मोह, अहंकार से युक्त होकर भी मनुष्य शाली ग्राम का पूजन करने से पेखुण में प्रवेश करता है जो सदे शालिग्राम का पूजन करते हैं वह प्रलैकाल तक्स्वर्ग में वास करते हैं जो दिक्षानियम और मंत्रों से चक्र में बली देता है वह निश्य करके विश्णुलोग को प्राप्त होता है जो शालिग्राम के जल से अपने शरीर का अभिशेक करता है वह मानों पूर्ण तेर्थों में इसनान करता है गंगा, रेवा, गुदावरी सबका जल शालिग्राम में वास करता है जो मनुष्य शालिग्राम की शीला के सन्मुख अपने पिता का श्राद्ध करता है उसके पितर कई कल्प तक स्वर्ग में वास करते हैं जो लोग नित्ते शालिग् वह स्थान तिर्थ स्थान के समान ही है। वहाँ पर किये गए संपुन्डान, होम, करोडो गुणा फल को प्राप्त होता है। जो एक भून भी शाली ग्राम का जल पीता है। वह माता के इस्तनों का दुग्दपान नहीं करता। अथार्थ गर्भाशे में नहीं आता। शाली ग्राम शीला में जो किडे मकोड एक कोस के अंतर पर मरते हैं, वह भी वैकुंट को प्राप्त होते हैं। जो फल वन में तप करने से प्राप्त होता है, वही फल भगवान को सदय विस्वरन करने से प्राप्त होता है। मुहोवश अनीक प्रकार के गोर पाप करने वाला मनुष्य भी भगवान को प्रणाम करने से नर्क में नहीं जाता संसार में जितने तिर्थो और पूर्णे स्थान है भगवान के केवल नाम मात्र के कारण से प्राप्त हो जाते हैं तो इस प्रकार माग माज महात्म का ग्यारवा अध्याय संपून हुआ और भी अध्याय का महात्म सुनने के लिए चैनल पर बने रहें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलें और फ्रेंड्स और फैमली में शेयर करें मेरे चैनल पर यदि आप नए है और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जैश्री कृष्णा राधे राधे